आमिर जमाल ने आज औस्ट्रेलियन्स को तरसा के रख दिया, परिशान करके रख दिया, ये सिर्फ एक आमिर जमाली है जिसकी बदॉलत पाकिस्तान की टीम आज 300 के रन के पार पहुंची है, कुल मिलाके 313 रन पाकिस्तान की टीम ने बनाए है, 313 का टोटा लकाश जो टीम एक समय पर लगबग 46 के स्कोर पर 46 for 4 पाकिस्तान था, वहां से 313 तक जाना, मतलब साफ साफ आप ये कहेंगे यार कि भाई, आमिर जमाल का है कमाल, इस लड़के की डेब्यू हो रही है, इस सीरीज में ये कोई कह नहीं सकता, नंबर 9 पर आज आमिर जमाल ने बैटिंग की है, और जिस तरह की बले बाजी आमिर जमाल ने आज आपको करके दिखाई है, ये शायद टेस्ट के इनके करियर के तहास में आखरी बार है, जब नंबर 9 पर आमिर जमाल से बैटिंग करवाए जा रही है, साजे दली को इन से पहले बेजा गया था, अगली बार से आप दे जमाल की हिटिंग देखो, आकाश, किस शांदार खूपसूर्ती से रिवर स्वीट के चक्के लग रहे हैं, मिडल आफ दे बैट से शौट जा रहे हैं, पैट कमिस इतने परिशान हो गए, कि पैट कमिस वहाँ पर मारनस लाबुशें से भी बॉलिंग करवा रहे हैं, ट्रै 86 रन की पार्टरशिप, 86 रनो की पार्टरशिप होई, और ये पारी, जो इस खिलाडी ने इस तस्वीर में दिखाया है, वो इस खिलाडी ने आज आपको दिखाया, पावर हिटिंग इतनी शांदार हिटिंग भी आकाश, ऐसे नहीं कि अंदा दून हिटिंग है, इतनी clean हि रिजवान की तरफ से आई, 82 रन वहाँ पर आमिर जमाल ने बनाए, जिस शॉट पर आउट भी हुए हैं आमिर जमाल, आगे बढ़कर लॉंग ओन की दिशा में कोशिच थी कि एक बड़ी बाउंडरी आए, लेकिन नेथन नायन ने अंतता वहाँ पर जो है, वो आमिर जमाल क में चुका है, क्योंकि जैसी आज इन्हों ने यहां पर हिटिंग करके दिखाई है, इस तरहां की हिटिंग का उप्योगा बहुत शांदा T20 में भी कर सकते हैं, और New Zealand के सामने पाकिस्तान की जो पांस T20 मैच की सीरीज है, उस कोड में भी आमिर जमाल का नाम सामने आ रहा ह हैं, जैसे कि आपने भी देखा होगा, अमिर जमाल ने पहले टेस्ट पहली इनिंग में इस्टेलिया के खिलाफ काफी अच्छी नहीं खेली है, उन्होंने ब्यास्ति जान मार कर ये साबी कर दिया कि पाकिस्तान की पहली विगर्स लेकर आखरी विगर्स तक टैलन्ट है,